नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का T L T tour guide में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं झारखंड राज्य के देवघर में स्थित बाबा बैजनाथ धाम के बारे में कि आप यहां कब जाएं, कैसे जाएं, कहां रुके, कहां घूमे और कुल खर्चों के बारे में। ये पूरी कंप्लीट जानकारी आज मैं आप सभी को इस वीडियो में दूंगी। तो चलते वीडियो को स्टार्ट करते और बात करते baba Baijnath dham की। भगवान शिव को समर्पित यह मंदिर भारत के बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है और बैजनाथ धाम में भगवान शिव जी का यह नौवां ज्योतिर्लिंग है, जहां भगवान शिव के साथ साथ माता सती शक्तिपीठ के रूप में विराजमान है। और ऐसा कहा जाता है कि यहां दिल से पूजा अर्चन करने पर सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती है, इसलिए इस मंदिर में स्थापित शिवलिंग को कामना शिवलिंग भी कहा जाता है। दोस्तों अब बात करते हैं बाबा बैजनाथ धाम में आप कब जाएं। वैसे तो आप यहां पर कभी भी जा सकते हैं, लेकिन यहाँ पे दर्शन करने का सबसे सही समय सर्दियों का मौसम होता है। इसके अलावा यहाँ सावन मास में महाशिवरात्रि जैसे त्योहारों पर श्रद्धालुओं की काफी ज्यादा भीड़ देखने को मिलती है, इसलिए अगर आप भीड़ से बचना चाहते हैं तो आपको सर्दियों के मौसम में ही जाना चाहिए। लेकिन ये सब आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप बाबा बैजनाथ के दर्शन किस सीजन में करना चाहते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं कि आप बाबा बैजनाथ धाम में कैसे पहुंचे। वैसे तो आप यहाँ पे बाई ट्रेन, बाई प्लेन और बाई बस बड़े ही आराम से पहुंच सकते हैं। दोस्तों यदि आप ट्रेन से जा रहे हैं तो बैजनाथ धाम का नजदीकी railway station Deoghar railway station है, जिसकी दूरी मंदिर से लगभग साढ़े तीन किलोमीटर है। और यदि आपको यहाँ के लिए ट्रेन ना मिले तो आप जसीडीह जंक्शन के लिए भी ट्रेन ले सकते हैं। और यहाँ से मंदिर की दूरी लगभग आठ किलोमीटर है, जहाँ से आप टैक्सी लेकर के बाबा बैजनाथ मंदिर पहुँच जाएंगे। और यदि आप प्लेन से जा रहे हैं तो बाबा बैजनाथ धाम का नजदीक एयरपोर्ट देवघर अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट है, जिसकी दूरी मंदिर से लगभग दस किलोमीटर है। और यदि आपको इस एयरपोर्ट के लिए फ्लाइट की सुविधा ना मिले तो आप गया और पटना के लिए भी फ्लाइट ले सकते हैं और यहाँ से आप बस या प्राइवेट टैक्सी लेकर के बैजनाथ धाम पहुंच जाएंगे। और यदि आप बस से जाना चाहते हैं तो बैजनाथ धाम के लिए दिल्ली, मुंबई, पटना, बोधगया, कोलकाता और रांची जैसे शहरों से हर रोज बसें चलती है, जिनके जरिए आप इन शहर से बड़े ही आराम से बैजनाथ धाम पहुंच सकते हैं। दोस्तों अब बात करें कि आप बैजनाथ धाम में कहाँ पे स्टे करें। वैसे तो यहाँ आपको स्टे करने के लिए टावर चौक पे बहुत सारे होटल्स की सुविधा मिल जाएगी, जिनका चार्ज एक दिन का चार सौ रुपए से लेकर के छह सौ रुपए के आसपास होता है। लेकिन अगर आप और अच्छी होटल में स्टे करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर एक हजार रुपए से लेकर के तीन हजार रुपए तक में अच्छी से अच्छी होटल्स मिल जाएंगे, जिन्हें आप अपनी बजट के अनुसार बुक कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप चाहें तो यहाँ पे मंदिर ट्रस्ट की तरफ से धर्मशालाएं भी मिल जाएंगी, जिसकी बुकिंग ऑफलाइन होती है। लेकिन ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कहाँ पे स्टे करना चाहते हैं। तो दोस्तों अब बात करते हैं बाबा बैजनाथ धाम में खाने पीने की क्या सुविधा है। वैसे तो यहाँ पर आप जिस होटल में स्टे किए वहीं पर आप सभी को खाने पीने की सुविधा मिल जाएगी, लेकिन अगर आप वहाँ पे खाना नहीं चाहते तो आपको यहाँ पे और भी कई सारे होटल, रेस्टोरेंट और स्ट्रीट फूड्स आइटम मिल जाएंगे, जहाँ पर आप भोजन अस्सी रुपए से लेकर के सौ रुपए तक में कर सकते हैं।
और दोस्तों, बाबा बैजनाथ मंदिर के पास में ही पराठे वाली गली है, जहां पर आप यहां के फेमस पराठे खाने का आनंद ले सकते हैं, जिसका एक पराठा तीस रुपए से चालीस रुपए होता है। और यदि आप किसी और जगह का ऑनलाइन टिकट बुक करना चाहते हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में अच्छी अच्छी साइट्स का लिंक दे दिया है, जिसकी मदद से आप ट्रेन की, प्लेन की, बस की और टूर पैकेजेस को बुक कर सकते हैं। दोस्तों, अब बात करें कि आप बैजनाथ धाम में कहाँ घूमे। वैसे तो यहाँ पर आप सबसे पहले बैजनाथ धाम को विजिट करिए, क्योंकि देवघर में स्थित यह मंदिर भारत के बारह ज्योतिर्लिंगों में और इक्यावन शक्तिपीठों में से एक है। इसलिए ये पूरे भारत में भक्तों के लिए सबसे अधिक पूजनीय स्थानों में से एक है, जहां पर भारी संख्या में हर साल सावन के मेले में लाखों भक्त यहां पर आते हैं। और देवघर से लगभग एक सौ दो किलोमीटर की दूरी पर सुल्तानगंज से लोग उत्तर वाहिनी गंगा जल लेकर के सावन महीने के दौरान इस मंदिर में जल चढ़ाने आते हैं। और अब आगे चलते Basukinath मंदिर, जहां पर भगवान शिव और माता पार्वती का मंदिर एक दूसरे के ठीक आमने सामने स्थित है। और यहाँ भगवान शिव की आराधना करने के लिए साल भर तीर्थयात्री आते रहते हैं, लेकिन सावन के महीने में लोग विशेष दर्शन के लिए यहाँ पर आते हैं। और सभी श्रद्धालु बाबा बैजनाथ धाम मंदिर में गंगा जल चढ़ाने के बाद यहाँ पर पूजा करने के लिए जरूर आते हैं, क्योंकि कहा जाता है कि यहाँ पर पूजा करने के बाद ही बाबा बैजनाथ धाम की यात्रा पूरी मानी जाती है। और वासुकीनाथ मंदिर देवघर से लगभग पैंतालीस किलोमीटर की दूरी तथा दुमका से लगभग पच्चीस किलोमीटर दूर उत्तर पश्चिम में स्थित है। और मंदिर में ही अन्य देवी देवताओं के कई सारे छोटे बड़े मंदिर हैं, जिनके दर्शन आप सभी को जरूर करना चाहिए। इसके साथ ही आप यहाँ नौलखा मंदिर भी घूम सकते हैं। देवघर के करनीबाद में स्थित नौलखा मंदिर देवघर के प्रसिद्ध पर्यटन स्थलों में से एक है, जो कि भगवान श्री कृष्ण और श्री राधा जी को समर्पित है। और इस मंदिर को बनाने के लिए नौ लाख रुपए खर्च हुए थे, जिससे इस मंदिर का नाम नौलखा मंदिर पड़ा। और यह मंदिर अपनी स्थापत्य सुंदरता, भक्ति और प्रेम के लिए जाना जाता है। इसके साथ ही आप यहाँ नंदन पहाड़ भी घूमने का मजा ले सकते हैं, जो कि देवघर से लगभग तीन किलोमीटर की दूरी पर स्थित शहर के किनारे पहाड़ी की चोटी पर बना एक मनोरंजन पार्क है, जो कि सभी के लिए कई गतिविधियों के साथ पिकनिक स्थल के रूप में भी प्रसिद्ध है। और इस पहाड़ का प्रबंधन व प्रचार झारखंड राज्य के पर्यटन विकास निगम द्वारा किया जाता है। इसके अलावा आप यहाँ पे त्रिकुट पर्वत को विजिट करिए, यहाँ पर आप रोपवे का भी मजा ले सकते हैं। और यह पर्वत मोहनपुर ब्लॉक में दुमका रोड पर स्थित देवघर शहर से लगभग बीस किलोमीटर की दूरी पर है। और यदि आप एक साहसिक और रोमांच प्रेमी हैं तो इस पर ट्रैकिंग करना ना भूलें और रोपवे का भी आनंद जरूर लें, जिसका चार्ज लगभग एक सौ तीस रुपए होता है। इसके अलावा आप यहाँ पर सत्संग आश्रम भी घूम सकते हैं, जो टावर चौक देवघर से लगभग तीन किलोमीटर की दूरी पर स्थित जीसीडी रेल मार्ग पर स्थित है और यह आश्रम बहुत ही बड़ा है, जहां पर आप धार्मिक गतिविधियों के साथ साथ चिड़ियाघर व संग्रहालय का भी आनंद ले सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे और भी ऐसी कई सारी जगह है जहाँ पर आप सभी घूमने का मजा ले सकते हैं, जैसे कि मयूराक्षी नदी, रिखिया पीठ योग आश्रम, रामकृष्ण मिशन विद्यापीठ, Jalsal children park, Dasam fall, Jalan park, Rohini park, Shiv Ganga, Tapovan hills आदि जैसे यहाँ पे कई सारे पर्यटन स्थल है जहाँ पर आप सभी घूमने का आनंद ले सकते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं कुल खर्चों की। वैसे तो बाबा बैजनाथ धाम की यात्रा में आपका कुल खर्चा लगभग चार हजार से लेकर के पाँच हजार रुपए के आसपास हो सकता है, लेकिन ये सब आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इन चार से पाँच हजार रुपए में बाबा बैजनाथ धाम में किन किन जगहों को विजिट करेंगे, क्या क्या खरीदेंगे और कहाँ कहाँ रुकेंगे। तो ये सारे खर्चे आपके ऊपर ही डिपेंड करते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को अब यहीं पर समाप्त करते हैं और यदि ये वीडियो आप सभी को पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। इसके साथ ही बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि ऐसे नए नए वीडियोस आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।